आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले सब्सक्राइब करिए चैनल को, घंटी पे क्लिक करिए और ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट।
नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel कुर की दुनिया में। मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरी हर वीडियो को बहुत पसंद करते हैं और इसलिए मैं कोशिश करता हूँ रोज़ आप लोगों के लिए एक नई आयुर्वेदिक से जुड़ी वीडियो लेके आने की। तो कृपया करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और जो भी कंप्लेंट या सजेशन हो वो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। इस वीडियो में बात करेंगे आंवला चूर्ण से जुड़ी हर उस बात के बारे में जो हमें इसके इस्तेमाल से पहले पता होनी चाहिए, जैसे कि इसका प्राइस क्या होता है, यह कहाँ से ख़रीदा जा सकता है, इसके इस्तेमाल का क्या सही तरीका होता है और क्या इसके इस्तेमाल से कोई दुष्प्रभाव भी हो सकता है। सबसे पहले ये जो मेरे हाथ में आप पतंजलि का divya amla churan देख रहे हैं, ये 100 ग्राम की पैकिंग में आता है और इसका प्राइस मात्र अट्ठाईस रुपये है। आप इस चूर्ण को किसी भी पतंजलि स्टोर से ख़रीद सकते हैं, लेकिन दोस्तों अगर आपके नज़दीक में पतंजलि का आंवला चूर्ण नहीं मिले तो परेशान नहीं होइएगा। आप किसी भी ब्रांड का आंवला चूर्ण इस्तेमाल करेंगे तो फ़ायदा उतना ही होने वाला है। ब्रांड अलग होने से आंवला चूर्ण के फ़ायदे नहीं बदलेंगे। अब बात करेंगे आंवला चूर्ण के सेवन से होने वाले फ़ायदों के बारे में। आंवला चूर्ण में बहुत मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जिसके कारण ये पेट से जुड़ी समस्याओं जैसे कि कॉन्स्टिपेशन, गैस, बदहजमी या फिर कब्ज जैसी परेशानियों को दूर करने में बहुत फ़ायदेमंद है। इसके इस्तेमाल से पेट भी हल्का महसूस होता है और आप एक तरीके से इसे पेट का डॉक्टर कह सकते हैं। आंवला चूर्ण का इस्तेमाल त्वचा को खूबसूरत बनाए रखने में बहुत कारगर है। इसके अंदर एंटी एजिंग और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं, जिसके कारण त्वचा पे झुर्रियाँ पड़ जाने जैसी समस्याओं को कम करने में लाभदायक है और इसका इस्तेमाल त्वचा को आकर्षक तो बनाते बनाता ही है, बल्कि एंटीऑक्सीडेंट होने के कारण शरीर में खून भी साफ करता है, जिसके फलस्वरूप त्वचा रोग जैसे कि मुहासे, दाने, पिंपल या एक्ने जैसी समस्याओं को दूर रखता है। जैसा कि आपने सुना ही होगा, आंवला को विटामिन सी का सबसे बड़ा आयुर्वेदिक स्रोत माना गया है। इस कारण ये हमारे इम्यूनिटी पावर को मजबूत करने का काम करता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होने के कारण छोटे मोटे रोग जैसे सर्दी, खांसी या फ्लू जैसी बीमारियों को दूर रखता है। लेकिन आंवला के फ़ायदे यहाँ ही नहीं रुकते दोस्तों। आंवला के नियमित सेवन से अगर बालों के झड़ने, गिरने, डैंड्रफ या समय से पहले सफ़ेद होने की समस्या है तो वो भी दूर हो जाती है। ऐसे में आंवला चूर्ण का पेस्ट बना के सर में लगाया जाए तो सर के त्वचा को पोषण मिलता है और बालों से जुड़ी समस्याओं में तुरंत फ़र्क देखने को मिलता है। वैसे तो दोस्तों आंवला को हर मर्ज की दवा माना जाता है और इसके इतने फ़ायदे हैं कि उनको गिनती कर पाना भी बड़ा मुश्किल है, लेकिन मैं ये ज़रूर बताना चाहता हूँ कि इसका सेवन खून की कमी, कमज़ोर लिवर या कमज़ोर आँखों जैसी समस्याओं को भी दूर करने में लाभदायक है। अब बात करते हैं आंवला चूर्ण के इस्तेमाल की विधि के बारे में। वैसे तो किसी भी औषधि की खुराक प्रत्येक व्यक्ति की उम्र, सेहत, समस्या व अन्य कारणों पर निर्भर करती है, लेकिन आप इसको 2 से 5 ग्राम दिन में 2 बार तक शहद या फिर गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। मेरी सलाह यह है कि आप इसको सुबह खाली पेट सेवन करें, इससे आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। लेकिन प्रॉपर डोज जानने के लिए आप आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह भी ले सकते हैं। इसके अच्छे रिजल्ट पाने के लिए कम से कम 2 से 3 महीने इस्तेमाल किया जा सकता है। तो अब बात करते हैं आंवला चूर्ण से जुड़ी सावधानियों के बारे में। इसका ज़्यादा मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए। इसके ज़्यादा सेवन से एसिडिटी की समस्या हो सकती है। अगर आप पहले से किसी बीमारी की दवा का सेवन कर रहे हैं तो चिकित्सक की सलाह से ही इसका सेवन करिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो जाने से पहले वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।